अमेरिका ने चीनी यान के import पर रोक लगा रखी है। यूएस को export होने वाला यान अब चीन भारत भेज रहा है। चीन से भारत आ रहे यान की कीमत काफी कम है। ऐसे में भारतीय यार्न इंडस्ट्री पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। आपको बता दें कि इस साल जून में यूएस ने चीनी यान बैन किया था। यूएस को जाने वाला यान चीन अब भारत भेजने लगा है। चीन कम कीमत पर यान भारत को export कर रहा है। देश में ही यान की कीमत चीनी यान से ज्यादा है। कॉटन की ऊंची कीमत के कारण इंडस्ट्री परेशान है। ऊंची कीमतों के कारण 50 फीसदी स्पिनिंग पहले ही बंद हो चुकी हैं। दरअसल सितंबर 2021 तक भारतीय यान के भाव सबसे कम थे। सितंबर 2021 से कॉटन की कीमतें बढ़ना शुरू हुई और सितंबर में ही कॉटन का भाव इक्यावन हजार रुपये प्रति कैंडी था। अप्रैल 2022 में भाव बढ़कर एक दशमलव एक लाख रुपए प्रति कैंडी पर पहुंच गया और सितंबर 2021 से अप्रैल 2022 तक भारत में सबसे ज्यादा दाम बढ़ते हुए दिखाई दिए। ऊंची कीमतों के कारण चीन से import भी बढ़ा। वहीं अप्रैल जुलाई 2022 में चीन से चार दशमलव छह छह करोड़ डॉलर का import किया गया। भारत के कॉटन प्रोडक्ट import पर नजर डालें तो अप्रैल जुलाई 2021 में भारत ने 25.9 करोड़ डॉलर कॉटन का import किया था, जबकि अप्रैल जुलाई 2022 में छप्पन दशमलव आठ करोड़ डॉलर import किया है। Bureau report, market times TV.